मुख्यमंद्री कबरनाथ अनुभवी लेता है कॉमर्च मिनिस्टर भी रह चुकी है और इन्वेस्टरों से उनके संबन्द भी अच्छे है इस बात से कह सकते हैं कि निश्चे तोर पर इन्वेस्टर समित के बाद प्रदेश में तरखी होगी यह बात इन्वेस्टर मुख्यमंद्री दिग्वेजेस सिंग ने कही इस तोरन राजिसबा सांसर दिग्वेजेस सिंग ने कमरनाथ सरकार की पॉलिस कर्मियों सरकार की पॉलिसियों की सरहाना की दिग्डी जाबो चुनाब पर बोले की आधिवासियों में आज भी कॉंग्रिस की प्रती आस्ता है और विश्वाश भी है इचले विधानसबा चुनाब में भी अधिकांश सीपे कॉंग्रिस को मिली है वही शिवराद सिंग के समय हुए घोटालों पर कहा की इनके कई प्रक्रेन सामने आ रगे हैं पता चलेगा किसने किसने प्रदेश को नोचा है और जड़ ही कई नाम भी सामने आएगे दिग्डी बोले की घष्ट अधिकारियों पर शिकंजा कसने की बात कही है पूर्व सीम और कॉंग्रेस की वरिष्ट नेता सिंग ने गोपाल भालगर के पिछले समिट के वयान पर पलेटवार करते हुए कहा कि अच्छा है उन्होंने स्विकार कर लिया कि उनके समय प्रदेश में इंवेस्टरों ने पैसा नहीं लगाया दिवेजे सिंग ने कहा अपनी शैनी में पत्रकारों के सवालों के बेबाकी के साथ जवाब दिये अब परिवार वाज जहां तक सवाल है वो हर पॉलिटिकल पार्टी में है कौन सी पॉलिटिकल पार्टी में नहीं है और अब तो क्रिकेट कंट्रोल बोर्ड में भी आ गया है तो इसलिए तो ये आरोप उनका सही नहीं है और यहां तक कॉंग्रेस के बारे में तो कोई पहली बार उनों नहीं कहा है और मैं समझता हूँ कि वो देश की चिंता ज्यादा करें बेरोजगारी बढ़ रही है MTNL के लोगों को तंखा दो महीने से नहीं मिल रही है BSNL के तीन महीने से चार महीने से तंखा नहीं मिल रहा रही है लोग बेरोजगार हो रहे हैं उस पर विचार करें उस पर ध्यान दें बाकि सब चीज़ें छोड़ें